नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूं InKhabar डॉट कॉम के लिए। Amethi से बड़ी खबर है, इसकी उम्मीद नहीं थी। बहुत मेहनत की थी प्रियंका गांधी ने और उनको ये सोच करके महासचिव बना करके पूर्वी उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाया गया था कि 2014 के चुनाव में जो कसर रह गई है वो कसर इस बार पूरी करेंगी वो, और जो है कांग्रेस की सीटें बढ़ाएंगी, वोट परसेंटेज बढ़ाएंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। Amethi से rahul gandhi इस बार चुनाव हार गए। पिछला चुनाव यानी 2014 का चुनाव वो 1,07,000 वोटों से जीते थे और smriti irani दूसरे नंबर पर रही थी। तब आपके कुमार विश्वास जाकर के वहां से चुनाव लड़े थे, लेकिन तभी उनके सामने चुनौती एकदम साफ-साफ पेश हो गई थी कि जो उनका गढ़ है उस गढ़ में smriti irani बीजेपी की कैंडिडेट ने जाकर के उनको चुनौती दे दी थी और लगातार वो 5 साल तक इसी रणनीति के तहत Amethi में एक्टिव रही कि इस बार rahul gandhi को हराना है। rahul gandhi जब Amethi के साथ साथ केरल के वायनाड से उन्होंने चुनाव लड़ने का ऐलान किया, तभी इस बात को लेकर के चर्चा शुरू हो गई थी कि क्या इस बार Amethi से rahul gandhi चुनाव हार रहे हैं। उन्होंने दो जगह से चुनाव लड़ने का ऐलान क्यों किया? तब आ, कांग्रेस ने बीजेपी पे वार किया था कि बी, पीएम नरेंद्र मोदी जब पीएम नहीं थे तब उन्होंने वाराणसी और वडोदरा से चुनाव लड़ने का दो जगह से ऐलान क्यों किया था। बात आई गई हो गई, लेकिन जो आशंका थी वो सच साबित हुई और इस बार rahul gandhi उसी smriti irani के हाथों जो है लगभग 28,000 मतों के अंतर से चुनाव हार गए हैं। लोकतंत्र में परंपरा है कि जब आपका विरोधी जीतता है तो उसको बधाई दी जाती है। rahul gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उनको बधाई भी दी और पूरी हार की जिम्मेदारी भी ली, लेकिन ये बहुत बड़ा सवाल कांग्रेस के सामने है कि rahul gandhi खुद भी एक सीट से चुनाव हारे और जितने उनके समर्थक और कोटरी के कोर टीम के लोग हैं वो अधिकांश उसमें से चुनाव हार गए हैं। तो Amethi ने बहुत बड़ा सबक दिया है। प्रियंका गांधी के प्रचार के बाद, रात दिन एक करने के बाद ये नतीजे उनको सोचने को मजबूर करते हैं कि आखिर गलती कहाँ से हुई। और एक बात और बता दें कि रायबरेली और Amethi के बारे में खास बात यह है कि यहाँ से सपा बसपा गठबंधन ने उनको सपोर्ट करते हुए अपना उम्मीदवार, अपना प्रत्याशी नहीं उतारा था, तब ये हाल हुआ है। यदि प्रत्याशी उतार दिया होता तब क्या हाल होता, इसकी कल्पना नहीं कर सकते। तो ये रहा Amethi का हाल। आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर। उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर करें। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।